नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका upsc Adda247 पे। देखिए, नॉर्थ कोरिया ने फिर से एक अजीब सा स्टेप लिया है और Japan के ऊपर से जो ballistic missile है उसे दाग दिया है। अब इसकी वजह से Japan में पैनिक है, Japan में डर का माहौल है। यहाँ पे आप देख भी सकते हैं, North Korea fires missile over the Japan for the first time since 2017। इसका मतलब ये है कि 2017 में भी इसी तरह की एक जो मिसाइल है वो Japan के ऊपर से गई थी, जिसकी वजह से पैनिक हुआ था Japan में। और अब पाँच साल बाद फिर से यही स्टेटमेंट, फिर से यही न्यूज़ हमारे सामने आई है। अब देखिए, इस न्यूज़ को समझना ज़रूरी है कि Japan में डर का माहौल क्यों है और नॉर्थ कोरिया का जो प्रेजेंट टाइम पे स्टेटस है ballistic missile को लेकर वो क्या है, और साथ साथ यूएस ने भी इस बात को कंडेम किया है। तो काफ़ी कुछ आप जान पाएंगे इस वीडियो में, इसे प्रस्तुत करता हूं मैं। मेरा नाम है सौरभ स्वामी। आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ मैं आपको ज़रूर याद दिला दूं, यदि आपने Adda247 application download नहीं किया है तो आज ही डाउनलोड करें। इसमें काफ़ी अच्छे अच्छे फीचर्स हैं जो आपको आपकी तैयारी में आगे बढ़ाने में पूरी मदद करेंगे। देखिए, यहाँ पर काफ़ी अच्छे अच्छे कोर्सेज अवेलेबल हैं और अभी यदि हम बात करते हैं तो काफ़ी शानदार ऑफर चल भी रहा है, क्योंकि आज रामनवमी है। आज 12 बजे से पहले पहले आप जितने भी महापैक हैं, चाहे आप फिर एसएससी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, रेलवे की कर रहे हो, बैंकिंग की कर रहे हो, स्टेट PCS की कर रहे हो या फिर UPSC की कर रहे हो, डबल वैलिडिटी के साथ में आपको महापैक सिर्फ 77% डिस्काउंट में मिलेगा। इसका मतलब आप समझ पा रहे हैं, मतलब आपको बहुत कम प्राइस में महापैक मिल सकता है। और देखिए, ये 12 बजे तक का ही सेल है। आपको जो कोड यूज़ करना है वो Y572 जो कोड है वो यूज़ करना है। जब तक आप ये कोड यूज़ नहीं करेंगे तब तक आपको 77% का जो डिस्काउंट है वो नहीं मिलेगा और ये जो डबल वैलिडिटी का ऑफर है महापैक के ऊपर वो भी आपको नहीं मिलेगा। तो इस कोड को आप जरूर ध्यान रखें, Y572। Double validity का मतलब यह है कि कोई कोर्स यदि एक साल के लिए लाइव है तो वो आपको दो साल के लिए मिलेगा। ओके, और उसके साथ साथ दोस्तों ऑल इंडिया जो स्कॉलरशिप टेस्ट है for the UPSC civil services exam 23 and 24 जो Adda247 की तरफ से ऑर्गेनाइज किया जा रहा है वो 6 अक्टूबर को है। तो आप इसके लिए एनरोल कर सकते हैं, क्योंकि इसकी जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी या फिर आप वेबसाइट पर जाके भी चेक कर सकते हैं। इसमें देखिए, आप यदि प्राइस के रूप में जो जीत पाएंगे वो काफ़ी शानदार प्राइस है। यहाँ पर आप महापैक ले सकते हैं, उसके साथ साथ आपको टेस्ट सीरीज मिलेगी और काफ़ी काफ़ी फैसिलिटीज़ आपको मिलेगी यदि आप इस टेस्ट में रैंक लेके आते हैं तो। ओके, 6 अक्टूबर का ये कोर्स होना है, ये जो टेस्ट है वो होना है, तो आप इसके लिए एनरोल करना बिल्कुल भी ना भूलें। उसके साथ साथ अपकमिंग बैचेस के लिए बात करूं UPSC के लिए तो 7 अक्टूबर को exclusive complete foundation batch for the pre plus mains plus C SAT ये लाइव होने जा रहा है। काफ़ी शानदार फैकल्टी है और बाईलैंग्वेज ये कोर्स है। ये जो प्राइस आप देख पा रहे हैं, ये प्राइस से डरिएगा नहीं, आपको ये प्राइस बिल्कुल भी पे नहीं करनी है। Y572 code लगाइए और 77% का डिस्काउंट पाइए और ये कोर्स ले लीजिए। ओके, अब देखिए न्यूज़ के ऊपर हम आते हैं। तो नॉर्थ कोरिया ने मंगलवार को Japan की ओर एक ballistic missile दागी है और दक्षिण कोरिया के जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ ने ये जो जानकारी है वो दी है। हालाँकि बाद में फूमियो किशिदा जो Japan के पीएम हैं, इन्होंने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस करी थी इसके बारे में। इन्होंने देखिए ये कहा है कि उत्तर कोरिया ने अपने पूर्वी तट से ballistic missile दागी है और एक हफ्ते के भीतर कोरिया का ये पांचवा मिसाइल परीक्षण है। मतलब एक तरीके से आप ये मान सकते हैं कि पिछले 10 दिन में उत्तर कोरिया ने पाँच मिसाइलों का टेस्ट किया है। ये काफ़ी बड़ी बात है। और Japan के ऊपर से जो मिसाइल गई है वो ballistic missile है, इसीलिए Japan ने जे अलर्ट जो है वो भी जारी कर दिया है। 2017 के बाद उत्तर कोरिया की ये पहली मिसाइल है जो Japan के ऊपर से गुजरी है। अच्छा, मैप में हम थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं इस पूरे न्यूज़ को। तो देखिए ये एक पूरा मैप है, यहाँ पर नॉर्थ कोरिया स्थित है और ये चाइना है, ये रशिया है और ये है Japan. और यहाँ पर आप साउथ कोरिया देख पा रहे होंगे, ये नॉर्थ कोरिया की जो कैपिटल है प्योंगयांग वो स्थित है, यहाँ पर सियोल स्थित है। तो दोनों देशों के ऊपर अगर नॉर्थ कोरिया की हम बात करते हैं तो यहाँ से ballistic missile जो है वो Japan के ऊपर से होती हुई ये जो पैसिफिक ओशियन है, प्रशांत महासागर, उसमें जाकर गिरी है। मतलब थोड़ी बहुत भी अगर दिक्कत होती तो ये Japan से भी टकरा सकती थी और एक बड़ा विस्फोट हो सकता था। Japan का ये जो होक्काइडो जो आइसलैंड है, यहाँ पर पैनिक काफ़ी ज़्यादा है। इसी के लोगों को, यहाँ के लोगों को काफ़ी ज़्यादा अलर्ट पर अभी रखा गया है। और ये जो मिसाइल है ये Japan से ऐसे होती हुई यहाँ पर ये जो पैसिफिक ओशन का ये वाला जो पार्ट है उस पर जाकर गिरी है। और अगर इसको हम थोड़ा डिटेल में देखें तो ये जो मिसाइल है ये Japan से लगभग 3000 किलोमीटर दूर जो प्रशांत महासागर है उसमें जाकर गिरी है। और उत्तर कोरिया की इस हरकत के बाद Japan में अलर्ट भी जारी कर दिया गया है, क्योंकि मिसाइल लॉन्च की सूचना के बाद Japan सरकार ने सभी नागरिकों को सुरक्षित स्थान पर जाने को कहा है। और अगर हम बात करते हैं तो जो प्राइम मिनिस्टर हैं इन्होंने भी स्ट्रांगली इस चीज़ को कंडेम किया है कि ये जो हिंसक व्यवहार है ये मतलब इस तरीके इस स्टेप को वॉयलेंट बिहेवियर जो है वो बताया है। और देखिए जैसे ही ये जो मिसाइल है ये Japan के ऊपर से जाती है, Japan की जो गवर्नमेंट है ये वहाँ के रेजिडेंट्स को, वहाँ के लोगों को वार्न करती है, चेतावनी देती है, क्योंकि नॉर्थ कोरिया का क्या भरोसा, नॉर्थ कोरिया फिर से एक ऐसी मिसाइल का परीक्षण करें, तो इसलिए पहले से तैयार रहना, पहले से अलर्ट रहना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। और देखिए इस न्यूज़ को लेकर यूएसए और ऑस्ट्रेलिया ने भी अपने स्टेटमेंट दिए हैं। यूएसए का आप यहाँ पर ट्वीट भी दे सकते हैं, जो यूएस एम्बेसी इन टोक्यो है उसका ट्वीट है।
अलर्ट, इन्होंने स्पेसिफिकली इस चीज़ को मेंशन किया है, alert, the Japanese government is warning that North Korea appears to have launch at least one ballistic missile. There is a possibility it is heading towards Japan. The government is urging everyone in the country to monitoring news media. तो ये यूएस एम्बेसी है, मतलब यूएस के जो लोग Japan में रहते हैं इनको लेकर यूएस एम्बेसी ने भी अलर्ट जारी कर दिया है। और साथ ही अगर ऑस्ट्रेलिया की हम बात करते हैं तो ऑस्ट्रेलिया की जो सीनेटर है पेनी वोंग, इन्होंने भी इस चीज़ को कंडेम किया है। Australia strongly condemn North Korea's launch of a ballistic missile over the Japanese territory. It is the another demonstration of reckless and unacceptable behaviour that threatens the security of our neighbours and undermines the stability of the Indo Pacific. तो ऑस्ट्रेलिया ने भी इसे इंडो पैसिफिक के लिए एक वॉयलेंट हरकत बताया है और इस पूरी न्यूज़ को कंडेम किया है, नॉर्थ कोरिया को भी कंडेम किया है। अब आप समझ पा रहे हैं एक न्यूज़ को लेकर कितने देश जो हैं वो अपने स्टेटमेंट पेश करते हैं, तो इसीलिए ऐसी न्यूज़ जो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाती है। और जापानीज़ गवर्नमेंट ने जो जो अलर्ट इशू किया है वो दरअसल होक्काइडो आइसलैंड के लिए किया है, जो आप इस मैप में शायद देख पा रहे हैं। ये जो मैप है यहाँ पर, ये जो होक्काइडो आइसलैंड है यहाँ पर जो अलर्ट है वो जारी हुआ है, लेकिन उसके साथ साथ होक्काइडो आइसलैंड की जो ट्रेन्स हैं उनको भी टेम्परेली अब स्टॉप कर दिया गया है। एक चीज़ मैं आपको ज़रूर बता दूं कि यूनाइटेड नेशन ने नॉर्थ कोरिया को ऑलरेडी सैंक्शंस लगा रखे हैं, मतलब ये जो ये जो ballistic missile की टेस्टिंग होती है, न्यूक्लियर वेपन्स की टेस्टिंग होती है, इसको लेकर यूएन ने नॉर्थ कोरिया को पहले से ही बैन कर रखा है 2006 से। यहाँ पे आप देख सकते हैं the United Nation Security Council has adopted nine major sanctions resolution on North Korea in response to the country's nuclear and missile activities since 2006। 2006 से यूएन की तरफ से सैंक्शंस हैं नॉर्थ कोरिया के ऊपर कि नॉर्थ कोरिया जो है वो मिसाइल टेस्ट जो है वो नहीं कर सकता। ये जो ballistic missile है या जो न्यूक्लियर वेपन है इनकी टेस्टिंग नॉर्थ कोरिया नहीं कर सकता। लेकिन आप देख पा रहे हैं नॉर्थ कोरिया अपने आप को न्यूक्लियर कंट्री जो स्टेट जो स्टेट है वो बनाने में कितना ज़्यादा डेवलप होता जा रहा है। और एक तरीके से आप ये मान भी सकते हैं कि नॉर्थ कोरिया को रोकने वाला अभी कोई है भी नहीं। हर देश में ऐसी न्यूज़ पहुंचती है, लेकिन नॉर्थ कोरिया एक के बाद एक जो मिसाइल है उसकी टेस्टिंग जो है वो करते जा रहा है। मतलब कुछ मिसाइलें तो हैं वो Japan के स्पेशल इकोनॉमिक जोन की तरफ भी गिरती है जो पैसिफिक ओशन के दस साइड में है। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये नॉर्थ कोरिया है, ये Japan है, और ये Japan की कंट्री जो कैपिटल है टोक्यो है। और Japan के नॉर्दर्न साइड में आप देख पा रहे हैं ये Japan का एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन है। तो नॉर्थ कोरिया की कुछ मिसाइलें टेस्टिंग के टाइम पे सी ऑफ Japan से होते हुए Japan के एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन के ऊपर से जाकर फिर पैसिफिक ओशन में गिरती है। तो यहाँ पर Japan का जो एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन है उसको भी यदि हम बात करते हैं तो ख़तरा है, क्योंकि वहाँ पर भी विस्फोट हो सकता है यदि कोई मिस्टेक हो मिसाइल के अंदर। तो Japan हमेशा अलर्ट मोड पर रहता है नॉर्थ कोरिया की मिसाइल टेस्ट के लिए या फिर मिसाइल लॉन्च के लिए। और नॉर्थ कोरिया का ये जो मिसाइल का ज़खीरा है उसको समझना ज़रूरी है, क्योंकि देखिए यहाँ पर रेंज के हिसाब से यदि हम बात करते हैं तो नॉर्थ कोरिया के पास में काफ़ी स्ट्रॉन्ग मिसाइल्स हैं। जैसे तेरह हज़ार किलोमीटर की रेंज की भी नॉर्थ कोरिया के पास में मिसाइल है, जिसको हैंजोंग फिफ्टीन नाम दिया गया है। और दस हज़ार किलोमीटर, दस हज़ार चार सौ किलोमीटर की रेंज की जो मिसाइल है उसको हैंजोंग फोर्टीन, तो हैंजोंग ट्वेंटी, ट्वेल्व, फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन, इस तरीके से अलग अलग जो ballistic missile है उनका परीक्षण जो है नॉर्थ कोरिया करता रहता है। और कई न्यूज़ रिपोर्ट में ये भी कहा जा रहा है कि नॉर्थ कोरिया आठ अक्टूबर के से लेकर सोलह अक्टूबर के बीच में जो न्यूक्लियर टेस्ट है वो भी कर सकता है। और जहाँ तक हम बात करते हैं नॉर्थ कोरिया की, तो नॉर्थ कोरिया जो है तेज़ी से अपने ये जो मिलिट्री बिल्डअप है इसको डेवलप करते जा रहा है। कई मिसाइल परीक्षण जो है नॉर्थ कोरिया कर भी चुका है और मतलब क्रूज मिसाइल, हाइपरसोनिक मिसाइल, ये सब मिसाइलें इसमें शामिल हैं। 2017 के बाद में अब तक जो नॉर्थ कोरिया है वो 30 से ज़्यादा ballistic missile का परीक्षण जो है वो कर चुका है। और हाल ही में अभी 9 या 10 सितंबर के आसपास में ये न्यूज़ हमारे सामने आई थी कि नॉर्थ कोरिया ने खुद को एक न्यूक्लियर वेपन स्टेट जो है वो घोषित कर दिया है और कुछ कुछ पॉलिसीज़ जो है वो भी बनाई है। इसका मतलब ये है कि नॉर्थ कोरिया अपने दुश्मन देश के ऊपर परमाणु हमला करने से बिल्कुल भी नहीं घबराएगा। और अमेरिका को यहाँ पर खुली वार्निंग जो है वो भी नॉर्थ कोरिया ने दी थी। तो नॉर्थ कोरिया की ये जो पॉलिसीज़ हैं और ये जो खुद को एक न्यूक्लियर वेपन स्टेट घोषित करना है, ये काफ़ी सीरियस बात है, काफ़ी कंसर्न है। और यूएन हमेशा ले हमेशा से इसको लेकर कोई ना कोई रिजोल्यूशन जो है वो यूएनएससी में लाता रहता है या फिर कोई ना कोई स्टेटमेंट जो है वो यूएनएससी में लाता रहता है। अब हमें देखना होगा कि न्यूक्लियर टेस्ट क्या नॉर्थ कोरिया करता है या फिर नहीं करता और Japan जो है वो इसको लेकर कितना ज़्यादा सीरियस है। ओके, तो कुल मिला के ये सब था इस पर्टिकुलर न्यूज़ में। आपको ज़रूर कुछ नया जानने को मिला होगा। इसी तरीके के इंपॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के साथ हम आगे मिलते रहेंगे। चैनल को Subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें, वीडियो को लाइक शेयर करते रहें। धन्यवाद।